रेसिटली यूटूब या फिर इंस्टग्राम पे ब्लेंडर को यूज करके कैसे आप कमर्शियल एड्स को बना सकते हो उस टैक का वीडियो बहुत ज़ादा ट्रेंडिंग में चल रहा है वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन बहुत ज़ादा इंफमेशन से और इसके लिए आपको एक ठोड़ा सा सॉफ्ट्वर की हेल्प लेना पड़ता है जो इसका नाम है एप स्पाई इसके उपर डेडिकेटली में एक वीडियो बना है जाके चेक आउट कर लिए थमनेल को हुआ है तो जो की कुछ आपको ऐसा दिखेगा अब मोस्टली हमको एक्स वाइजट को अलाइन करके इसका एक प्रॉपर कैमरा एंगल निकालना है तो जो कि बहुत इसी है तो मैं फिलहाल जो एक से न इसको ऐसे अलाइन कर दूँगा अभी आपको वाई दिख रहा है यहा यहां पर आ चुका है वाई देखने के लिए संपल यहां पर जाके एक्स वाई ग्रेड तो आपके यहां पर ग्रेड देखेगा नाओ ग्रेड थोड़ा से उबर है आप इसको ड्रैक करके नीचे ला सकते हो इसके साथ ऐसे ऐलाइन कर सकते हो एंड वन्स हैपी विट इस ग यहां पर आपको आपका जो फाइल अपने सेफ किया है उसको इंपोर्ट करना है आपके कुछ ऐसा दिखेगा यहां तक आप आगए तो आपका 80% काम हो जुका है बागी इस आपको ना इसका एक मॉडल बनाना है तो शिफ्ट है मेश क्यूब अब जैसे आपके क्यूब लो इसका एडिट मोड पर चलेंगे और मेक शूर अभी हमको इसको साथ इसको अलाइन करना है जैसे अक्चुली रिएल वोल पर होता है तो सिंपल इसको यहां पर क्लिक करेंगे एंड गो डू कैमरा व्यू एंड इसको पुश कर देंगे यहां पर एक बीसीक लेवल का मॉडल करना है विकास एगें हमको इसको करना पड़े का ट्रैक और सेलेक्ट इस वान प्रेश इरो एंड इसको भी हम यहां पर बना देंगे और इसको प्रेश इरो और इसको टॉप में खीच देंगे जैस्लू कामरा अगर प्रॉपर ली अलाइन होता है न तो आप कोई भी मॉड करेंगे हमारा प्यारा दूलारा जियो ट्रैकर थैंक्स टूकिंटूल्स चलिक्ट दिस यहां पर आएगा क्लिप जहां से आपको आपका जो डिजायर क्लिप वो बस यहां पर इसको इंपोर्ट कर लेना है अब मैंने यहां पर ऑड़ेटी सको एनलाइज करके रखा हुआ ह यहां पर आपको कुछ कॉर्णस पर दो चार एसे पिन स्कोर रखना पड़ता है इट विसिकली हेल्प्स यू तो यू एड़स्ट प्रॉपर ट्रैक आप चाहो तो बीच बीच में भी एक दो रख सकते हो कुछ ऐसे तो इसका जोड़ है ट्रैक को पकड़ करने में हेल्प करत एसे ट्रैक करके अजस्मेंट कर सकतों अगर आपका मौडल प्रॉप्स अगर आप यहां पर इसको प्ले करोगे आप देख सकता मौडल पर बैठा हुआ तो आपका मीन काम हो चुका है अभी एक्सित करो पीन मोड से हमको कामरे एक्स्पोड करना है अगर आप बाहर जाके डेखोगे सो अभी आपके प्वास कुछ ऐइसा डानरा का दिख रहा है तो अभीत चलो करते नावि अपको जोगी करेंगे तो चलो करते हैं इसको और फर प्राइय का 焦ोर है लाइक इसको बनाना पड़ेगStar जो भी कहलो तो इसको select करेंगे tap press करेंगे and या आप इसको select and select तो यह कुछ दोनों select हो गया है आप अब इसको separate करना है तो right click separate by selection तो इसको हम rename करके कर देंगे glass तो यह होगा हमारा glass और यह जो हमारा है तो यह होगा हमारा base तो दोनों models हमारे पास आगे एक one एक two अभी इस पर हमको डालना पड़ेगा materials बट पहले तो आपको इसको इप से cycles पर डालना पड़ेगा CPU से GPU यह बहुत ज्यादा लोड लेगा now select this go to material अभी एक यहाँ पर new पर जैसे हम click करेंगे यहाँ पर लिख देंगे glass now glass का material बहुत simple है यहाँ तो simple surface पर click करो यहाँ पर आता है glass bsdf simply select और यह आपको glass का material बना के दे देगा जैसे आप यहाँ पर click करोगे आपको यहाँ पर कुछ ऐसा दिखेंगे now need environment तो simple go to environment texture open यहाँ पर मेरे पास एक basics का sky है तो मैं डाल दूँगा तो अभी आपको फिलहाल यह कुछ ऐसा दिख रहा है doesn't matter हम थोड़ी दे में इसको fix कर देंगे now simply select the second model और यहाँ पर भी हम एक piece जो है इसका बनाएंगे तो उसके लिए हम इसका color को जो है थोड़ा सा different color में डालेंगे something like this roughness को थोड़ा सा and metallic तो अप तभी आप देख सकतो आपको यहाँ पे proper वो feel आ रहा है now go to see and यहाँ पर आएगा film यहाँ पर आता है transparent जैसे transparent को आपके यह दिखेगा now अगर आप इस model को select करते हो ना इसको अ the height तक यह render पर फिलाल ना दिखे अब अगर आपको lines यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो simply select करो यहाँ पर जाओ और यहाँ पर आपको बहुत सारा option मिलेगा वहाँ पर लेगा wireframe तो जैसे wireframe पर click करो आपको यहाँ पर wires देखने को मिलता है which will basically actually help you to understand कि यहाँ पर सब कुछ कह करेंगे तो हम simply यहाँ पर e press करेंगे and then press s to extrude तो यह हो गया थोड़ा सा extrude तो अभी basically हम इसको करेंगे e again and यहाँ पी जो z axis है इसको z axis पर पुश कर देंगे just like this so अभी यह proper तरीकी से यहाँ पर आप देख सकतो extrude हो चुका है now press tab अभी अगर आप इसका जो glass model इसको enable करते हो and simply select करते हो आप इसको अराम से इसके अंदर हैसे गुसा सकते हो very simple and by the way इसका जो height है इसको थोड़ा सा और हमको increase करना पड़ेगा कुछ ऐसा और आप चाहो तो इसको increase भी कर सकते हो तागि कई से भी यह जो है दिखे ना because अगर यह moral speech से दिखने लगा तो भाई दिक्कत ह है अभी हमको जो है यह वाला जो specific part अभी हमने extrude करके निकाला इसको आप separate कर सकते हो तो separate करने के लिए simple again इसको select करो just like this तो यह हो गया select and now right click separate by selection and once again यह वाला जो पार्ट अभी अपने extrude करके निकाला this one इसको हम नाम देने गया hold out ठीक है अभी अगर आप यहाँ पर चलोगे and go to this आपको यहाँ पर यह proper दिख रहा है इस तरीके से ना आप आराम से animation कर सकते हो और यह दिखेगा ने and now one glitch है यहाँ अगर आप ध्यां से देगों यहाँ पर एक हलका सा इसका shadow गिर रहा है this is basically for this glossiness तो इसका simple glossiness कर आप आप और आफ कर दोगे it's become perfect इसको simply select करके cross check कर लो yes it's working perfectly अब बार ही है इसमें इसको animation देने का तो फिलहाल 15 फ्रेम तक कोई changes नहीं होना चाहिए and now हम यहाँ पे की फ्रेम डाल देते हैं तो इसके बाद जैसी थोड़ा से आगे जाएगा something like 30 frames यह पूरा ऊपर चला जाएगा and it will hide and now make sure इसका जो की फ्रेम है यहाँ पे इसको interpolation mode make it to bezier so now अगर आप इसको check करते हो in normal mode and play and boom it's hide okay तो यहां तक हमारा animation is done now बारी है हमारा इसका internal animation डालने का था now हम यहाँ पर use करेंगे एक clock जो आता है हमारे blender kit से आप कहीं से भी download कर सकते हो तो मैं यह आप एक watch enter मारता हूं कुछ ऐसे आगया है यहाँ पर तो यह आगया आरे पास घड़ी alpha का है बहुत सही है और lighting के साथ बहुत दही से match भी कर रहा है तो इसको simple आप select करो and scale up कर दो अपने scene के साब से अब आप देखो कि आपको यहाँ पर वायर फ्रेम्स दिख रहा है तो अभी आप वायर फ्रेम्स को बंद कर सकते हो because इसकी ज़रूरत नहीं है अगर आपको इसको proper तरीक रोटेशन करना है मैं समझाता हूं आर प्रेस करो वाई प्रेस करो 90 एंड इसका रोटेशन यहां पर आ गया एंड जस्ट लुक अगर आप चाहो तो इसको यहां पर दीख सकते हो कि यह घड़ी इसके अंदर ऐसा दिख रहा है अब इससे क्या हो रहा है ध्यान से देखो कि घड़ी इसके बाहर जा रहा है जस्ट लुक अट दिस आपको समझ में आएगा तो इसलिए आपको घड़ी को जो कुछ भी करके इसके अंदर रखना है जास्ट लाइक दिस ताकि यह बाहर ना जाए एंड ना वन मोर थींग यहां पर आता है मिटीरियल इशू जैसे आप मॉडल को स्लिट वच मतलब एक वच में बेसिक लेवल का अनिमेशन तो सिंब्ल इसका की फ्रेम आउन करो अब मैंना हर दस प्रेम पे इसको चेंज करूंगा तो जैसे यह उपर गया चाता हूं यह थोड़ा सा यूनों नीचे आए एंड दिन थोड़ा से आगे गया देनी यह उपर जाए इस लागां पांसिंग ठीक है अब आप कुछ भी कर सकते हैं अब जो भी चीज़ें यहां पर मन पसंद कर सकते हो जैसे यह यहां पर आए जाता हो थोड़ा से नों यह बड़ा हो जाए तो यह कुछ ऐसा है जो कि आक्चुली विजुली बहुत ज़द आपिलिंग लगता ह जास लाग दिस एंड यहां पर पॉंस्ते पॉंस्ते इसको चोटा कर दूंगा अभी इसका जो शेड़े वो ठक जाएगा एंड इट विल डिसपीर ठीक है यहां तक हो गया इसको फिलाज में आफ कर देता हूं अभी बार ही हमारा जो ग्लास है उसको स्लेट करना एंड जै आप कुछ भी अनिमेशन यहां पर डाल सकता है अब इसको होने के बाद आपको इस पार्ट को ढगना पड़ता है जो की बहुत जादा इंपॉर्टन स्टेप है यहां पर वह भी बहुत सिंपल है मैं आपको दिखा देता हूं तो फिलहाल यहां पर चले हो यहां पर बैक प जाता है आपको सिंपल इसको सिलेट करना है इसको रेंडर मोर पर डालता हूं अब यह कुछ ऐसा दिख रहा है सिंपल गोटो हैं जैसे मैंने दिखाया था होल्डाउट होल्डाउट कर दो तो इसके पीछे हैं सब्सक्राइब आपको यह एडवाला वीडियो पसंद आया म मैं भी प्रेंडिंग में आ गया हूँ अगर आप भी बेरे साथ जोड़ना चाहते हो तो इंस्टेग्राम में जोड़ सकते हो और ऐसे वीडियो बना के टैक कर सकते हो पसंद आया तो मैं उसको टेफिनली रिशेयर करूंगा एंड थैंक्यो फॉर वाचिंग व्याफिक्स टुटोरियल्स सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई